कार्तिक महीने में तुलसी पूजा का महत्व। दोस्तों, Anubhav Gyan Ganga चैनल में आपका स्वागत है। कार्तिक मास में स्नान दान के साथ साथ ध्यान, जप, पूजा का विशेष महत्व है। इस पूरे मास में भगवान विष्णु के साथ साथ माता Tulsi की पूजा करना शुभ माना जाता है। कार्तिक मास 29 अक्टूबर से 27 नवंबर 2023 तक चलेगा। माना जाता है कि कार्तिक महीने में व्रत, स्नान और दान साथ साथ दीप दान करने से घर में सुख शांति बनी रहती है। व्यापार और नौकरी में भी लाभ मिलता है। कार्तिक मास के दौरान रोजाना Tulsi जी की सेवा और पूजा भी विधिवत करें। एक कथा के अनुसार माना जाता है कि भगवान विष्णु को Tulsi जी बेहद प्रिय हैं। इसी कारण कार्तिक मास में ही शालिग्राम के रूप में भगवान विष्णु और Tulsi जी का विवाह भी किया जाता है। इस माह में Tulsi जी की विधिवत पूजा करने से हर तरह के दुखों से छुटकारा मिल जाता है। इसके साथ ही अकाल मृत्यु का भय भी समाप्त हो जाता है। कार्तिक मास में ऐसे करें तुलसी पूजन। कार्तिक मास में रोजाना ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सभी कामों से निवृत्त होकर स्नान कर लें। अगर ये स्नान नदी या गंगा जी, तालाब कहीं हो तो और भी अच्छा है। इसके बाद साफ वस्त्र पहनकर एक लोटे में स्वच्छ जल भर लें। इसके बाद Tulsi जी के पौधे की जड़ में धीरे धीरे अर्पित करें। दूध भी अर्पित कर सकते हैं। इसके साथ ही Tulsi के गमले में स्वास्तिक का चिन्ह बना लें। आप चाहें तो नीचे रंगोली भी बना सकते हैं और फिर पूजा आरंभ करें। सबसे पहले जल चढ़ाएं। इसके बाद Tulsi जी के पौधे पर फूल, माला, सिंदूर, अक्षत, चुनरी आदि चढ़ाएं। इसके बाद भोग लगाएं। घी का दीपक और धूप जलाकर मंत्र उच्चारण करें। श्रीम ह्रीं क्लीं ए वृंदावने स्वाहा। अंत में विधिवत आरती करें। इस तरह से Tulsi जी का पूजन करें। ध्यान रहे दोस्तों कि रविवार के दिन, एकादशी के दिन और पूर्णिमा के दिन Tulsi जी को छुए ना और ना ही उनके पत्ते या मंजरी तोड़े। इस दिन छूने से दोष लगता है। दोस्तों, Tulsi जी के साथ विष्णु भगवान की भी पूजा करें और विष्णु सहस्त्र नाम का जप भी करें। इससे बहुत ही अच्छा होता है। Tulsi जी लक्ष्मी जी का एक रूप है और कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी को Tulsi जी का विवाह किया जाता है शालिग्राम के साथ। उस दिन Tulsi को बहुत अच्छे से आप जल से पूरा धुलें और गमले को बहुत अच्छे से कलर करें। अगर कलर नहीं ऐसे कर सकते तो चावल के आटे में हल्दी मिलाकर उसको कलर करें। सूखने पर बहुत ही अच्छा सा रंग आ जाएगा। उसके बाद Tulsi जी की एक एक पत्तियों में सिंदूर लगाएं, कोई भी पत्ती छूटने ना पाए। इससे इतनी सुंदर Tulsi जी दिखती हैं दोस्तों कि देखने लायक होती हैं। सच में लगता है फिर कि Tulsi जी का विवाह होने जा रहा है। तो इन सब बातों को ध्यान करें, Tulsi विवाह करें एकादशी के दिन और पूर्णिमा के दिन उन्हें वस्त्र और सारी चीज़ें देकर विदा करें। इस तरह पूरे मास Tulsi जी की सेवा करें। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए हों चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। नई अच्छी जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आपको वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी। जय माता दी दोस्तों, थैंक यू सो मच, धन्यवाद। जय माता दी दोस्तों।